हेलो दोस्तों, कैसे हैं आप सब? चलिए, बेसन की कढ़ी तो हमने कई बार बनाया है। आज चलिए बनाते हैं उड़द के दाल का कढ़ी। बस एक कटोरी उड़द के दाल के दाल भिगोइए और फटाफट ये कढ़ी तैयार करिए। और बहुत जल्दी और बहुत ही टेस्टी बनता है दोस्तों, आप ज़रूर बना के एंजॉय करिएगा और कमेंट करके ज़रूर बताइएगा कि आपको ये कढ़ी मेरी कैसी लगी। और इसकी पकौड़ी तो क्या कहने, बहुत ही अच्छा गजब का टेस्ट भी लगता है इसका। तो इस प्रकार से बनाइए, हमने वीडियो पूरा आपको देखना है, पूरा वीडियो देख के आप ये रेसिपी पूरा देखिए और बनाइए, एंजॉय करिए। और अच्छा लगता है तो लाइक ज़रूर किया करिए प्लीज़। तो देखिए, छिलका, बिना छिलका वाला दाल हमने एक कटोरी ले लिया था, उसको पाँच से छः घंटे भिगो दिए थे। तो अच्छे से इसको तीन चार पानी से धुल के अब मिक्सी के जार में डाल देते हैं। तो इसमें हमने डाला है जीरा, दो हरी मिर्च और हींग और बड़ी इलायची। तो ये सब डाल के हम खूब अच्छे से इसको पीस लेते हैं। तो देखिए हमने पीस के रख लिया है, अब इसका बड़ा बनाते हैं। तो इसका कढ़ी बहुत ही अच्छा टेस्टी बनता है दोस्तों, आप ज़रूर बना के एंजॉय करिएगा। तो इसको अच्छे से फेंट लेंगे और नमक डाल देते हैं स्वाद अनुसार। ध्यान रहे बहुत ज़्यादा नमक इसमें नहीं पड़ेगा क्योंकि इसका हमें बड़ा भी बनाना है। तो खूब अच्छे से फेंट लीजिएगा, नहीं तो थोड़ा सा मीठा सोडा भी डाल सकते हैं। तो हमने मीठा सोडा थोड़ा सा डाल दिया है और नहीं इच्छा हो तो इसको स्किप कर सकते हैं। और अच्छे से फेंट के पानी में एक उड़द का दाल का डाल दीजिए। अगर वो तैरने लगे तो समझ लीजिए कि हमारा एकदम परफेक्ट फूल गया है, तलने लायक हो गया है। तो देखिए हमारा ये एकदम तैयार हो गया है। अब हम ले लिए हैं खूब छोटू सा कढ़ाई, उसमें डाले हैं सरसों का तेल। गैस हमारा ऑन है, तेल हमारा एकदम गर्म है। अब उसमें छोटे-छोटे ऐसे इस तरीके से पकौड़ी डाल देते हैं। जैसे नॉर्मल पकौड़ी बनता है ना, ठीक उसी प्रकार से डलेगा। और देखिए खूब अच्छे से तैर तैर के अपने आप ऊपर उठता जा रहा है, ये देखिए। तो इस प्रकार से आप घुमाते घुमाते अच्छे से इसको चला के सुनहरा होने तक खूब बढ़िया तल लीजिए। तल के अब इसको निकाल लीजिए। बहुत ही टेस्टी ये कढ़ी बनता है दोस्तों। जब कुड़ौड़ी का सीज़न होता है ना तो हम लोग ज़रूर बना के खाते हैं उसमें, क्योंकि खूब अदरक, हरी मिर्च, सोया वगैरह रहता है ना, तो बहुत ही टेस्टी लगता है। बाकी आप सीज़न में भी ऐसे इस तरीके से आप बनाइए, खाइए, एंजॉय करिए।
तो चलिए सारे पकौड़ियों को निकाल लेते हैं तेल से। ये देखिए कितना अच्छा लग रहा है ना। तो आधा दाल हमने बचा के रखा था, तो इसका पानी डाल के बैटर को अच्छे से बना लेते हैं, और नहीं तो पानी डाल के मिक्सी बार, मिक्सी में एक बार ऐसे घुमा लीजिए तो अच्छे से मिल जाएगा। तो जितना हमें कढ़ी बनाना है उस हिसाब से पानी डाल दीजिए उसमें। अब वही कढ़ाई हमने सेम ले लिया है, ऑयल और निकाल लिए हैं, और दो चम्मच ऑयल डाल के पंचफोरन, हींग, आप चाहो तो हरी मिर्च भी डाल सकते हैं, हल्दी और लाल मिर्च पाउडर डाल के और फटाफट ये जो घोल हमने बना के रखा है ना, तो उसको सीधा डाल देते हैं। ये देखिए घोल हमारा पतला ही होना चाहिए, पानी अच्छे से डालिएगा, नहीं तो ये बहुत जल्दी फटाफट गाढ़ा हो जाता है। तो ये देखिए एक कटोरी दाल से हमने कितना बढ़िया ये कढ़ी कम से कम तीन से चार लोगों के लिए कढ़ी बना लिया है। तो ये देखिए हमारा ये कढ़ी उबलने लगा है। तो इसको कंटिन्यू चलाना भी है, छोड़ना बिल्कुल नहीं है। अब हमने डाला है करी पत्ता। अगर फ्रेश आपके पास है करी पत्ता तो वो डाल दीजिए, इसका फ्लेवर तो और ही अच्छा आता है। अब ये हमने डाला है गरम मसाला, आधे चम्मच डाल दीजिए, इससे फ्लेवर बहुत ही अच्छा आता है। ये मसाले वाली कढ़ी है दोस्तों, बेसन की कढ़ी तो हमने कई बार खाया है, लेकिन चलिए ये कढ़ी का टेस्ट करिए आप और बताइएगा। अच्छा लगता है तो लाइक ज़रूर किया करिए मेरे वीडियो को, और टेस्ट करके बताइएगा कमेंट करके कि आपको ये कढ़ी कैसा लगा। तो ये देखिए हमारा ये कढ़ी उबल गया है, एक दो उबाल आ जाए तो लास्ट में ही नमक डालिए, नमक स्वाद अनुसार डालिए। तो ये देखिए हमारा कढ़ी बिल्कुल बनके तैयार हो गया। अब डालेंगे ये पकौड़ियों को। गैस हमारा अब ऑफ हो गया है। अब पकौड़ियों को डाल के ढक के थोड़ी देर के लिए छोड़ दीजिए। बहुत ही अच्छा यमी कढ़ी बनके तैयार हुआ है। ये देखिए, तो ये देखिए हमारा कढ़ी बन गया है। अब हम इसका कढ़ी में छौंकन थोड़ा बना लेते हैं, ऊपर से डाल देंगे तो बहुत ही अच्छा लगेगा। तो एक चम्मच हमने देसी घी डाला है और जीरा और लाल मिर्च पाउडर और खड़ी लाल मिर्च एक डाला है।
तो ये डाल के ऊपर से डाल देते हैं। देखिए कितना यम्मी लग रहा है ना दोस्तों, बहुत ही अच्छा और टेस्टी भी बहुत ही बना है। तो आप इस प्रकार से बनाइए, एंजॉय करिए उड़द की दाल की कढ़ी और बताइएगा ज़रूर कि कैसा लगा। और अच्छा लगता है तो दोस्तों के साथ शेयर करिए। और आपने अगर सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ सब्सक्राइब ज़रूर किया करिए। तो ये देखिए फूल के हमारा पकौड़ी भी बड़ा हो गया है और बहुत ही टेस्टी बना है।